अगर आप मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आपने भी बचपन में Gear वाली cycle के लिए ज़रूर जिद किया होगा, पर शायद आपकी फैमिली ने आपको बिना Gear वाली cycle दिलाई होगी। तो सवाल ये उठता है कि आखिर दोनों cycle में फ़र्क क्या है और आपको कौन सी cycle लेनी चाहिए। दरअसल बिना Gear वाली cycle में कम कंपोनेंट्स का यूज़ किया जाता है, इसलिए ये थोड़ी सस्ती आती है और इनका मेंटेनेंस भी सस्ता पड़ता है। वहीं पर Gear वाली साइकिल्स में Gear तो होते ही है, साथ ही उनको शिफ्ट करने के लिए एडिशनल कंपोनेंट्स का भी यूज किया जाता है, इसलिए ये थोड़ी महंगी आती है और इनका मेंटेनेंस भी महंगा पड़ता है। अगर आप प्लेन सड़क पर cycle चलाते हैं तो इन दोनों साइकिल्स को चलाने में कुछ खास अंतर समझ नहीं आता, लेकिन जैसे ही कोई चढ़ाई आती है तो बिना Gear वाली cycle में आपकी सांस फूलने लगती है और आपके पैर भी दर्द करने लगते हैं। लेकिन Gear वाली cycle में एक सूटेबल Gear लगाकर आप आराम से चढ़ाई कर सकते हो। तो अगर आपको प्लेन एरियाज में cycle चलानी है तो आप बिना Gear वाली साइकिल्स ही लीजिए।